गुड मॉर्निंग आज का टॉपिक है क्रॉप रोटेशन, जिसको बोलते हैं फसल चक्रण। ठीक है तो क्रॉप रोटेशन होता क्या है? ठीक तो अपन फसल चक्रण बोलने से ही स्पष्ट है कि फसल चक्रण बोलने का मतलब किसी भी क्षेत्र की भूमि, जलवायु या उनके वातावरणीय फैक्टर के कारण भिन्न भिन्न फसल चक्र अपनाए जाते हैं। मतलब एक अच्छे फसल को अपनाकर एक किसान अपनी भूमि से अधिक लाभ कमाता है। ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलेंगे? फसल चक्र बोलेंगे। या फिर हम लोग कह सकते हैं आ, किसी खेत में फसल को अदल बदल यानी कि हेर फेर कर बोना क्रॉप रोटेशन कहलाता है। मतलब ऐसा करने से क्या होता है, मृदा की उर्वरा शक्ति हमेशा अच्छी बनी रहती है। ठीक है, तो फसल चक्र कृषि का एक महत्वपूर्ण अंग है जिसे बिना लागत के आदान कहा जा सकता है। मतलब क्रॉप रोटेशन फसलों में पोषण की प्रबंधन की विधि के रूप में ही नहीं, बल्कि सोइल के बांझपन या फिर मृत मृदा या फिर कह सकते हैं लवण मृदा, इन सबको सुधारने के लिए एक अच्छी मेथड है। ठीक है, तो ये है आपका क्रॉप रोटेशन। तो क्रॉप रोटेशन अलग अलग फसल का उगाना, उसको क्या बोलेंगे? क्रॉप रोटेशन बोलेंगे। मतलब किसी निश्चित क्षेत्र में निश्चित अवधि में फसलों को इस प्रकार हेर फेर कर बोना जिससे फसलों में अधिकतम पैदावार हो सके। ठीक है, तो फसलों में अधिकतम पैदावार लाने के लिए ही क्या करते हैं? क्रॉप रोटेशन करते हैं। ठीक है, तो ये हो गया आपका क्रॉप रोटेशन। जैसे आ, इसका एग्जाम्पल के रूप में भी है। सबसे पहले हम लोग देखेंगे डेफिनेशन, क्रॉप रोटेशन होता क्या है। ठीक, तो क्रॉप रोटेशन की परिभाषा, डेफिनेशन। तो किसी खेत में एक निश्चित समय में उसकी मृदा के फर्टिलिटी को बनाए रखने के लिए उगाई जाने वाली फसलों के क्रम को हम लोग क्या बोलेंगे? क्रॉप रोटेशन कहेंगे। यानी कि the sequence of the crops grown on any field in a definite period of time maintaining its fertility is called crop rotation. ठीक है, तो क्रॉप रोटेशन मतलब किसी भी खेत में एक निश्चित समय में सोइल के जो उर्वरा को बनाए रखने के लिए उगाई जाने वाली फसलों का क्रम, मतलब एक के बाद एक फसल बोना, उसी फसलों के क्रम को क्या बोलते हैं? क्रॉप रोटेशन कहते हैं। ठीक है, उसके बाद हम लोग इसका नेक्स्ट एग्जाम।
ठीक है, तो हम लोग क्रॉप रोटेशन का एग्जाम्पल देखेंगे कि होता क्या है। मतलब फसल चक्र के अंतर्गत बोई जाने वाली फसलें, ये इसका एग्जाम्पल है। जैसे कि एक वर्षीय हो गया, द्विवर्षीय हो गया या त्रिवर्षीय यानी कि बहुवर्षीय। तो कुछ एक वर्षीय फसलें जो क्रॉप रोटेशन के अंतर्गत बोई जाती है, ठीक है, जैसे कि मक्का। मक्का के जस्ट बाद क्या करते हैं आप लोग, सरसों बोते हैं। चावल, चावल के जस्ट बाद क्या करते हैं, सरसों बोते हैं। मतलब एक के बाद एक सोइल की जो उर्वरा शक्ति है उसको बढ़ाने के लिए फसलों को बोया जाता है, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट द्विवर्षीय फसल। तो द्विवर्षीय फसल में क्या होगा, मक्का, सरसों होगा, गन्ना भी दो वर्षीय होता है, मेथी, मक्का के बाद आलू, गन्ना के बाद मटर। तो ये सब क्या है, द्विवर्षीय फसल है, ठीक है। यहाँ पे देखो क्रॉप रोटेशन का यहाँ पे ये एग्जाम्पल दिया गया है, जिसमें क्या कर रहे हैं देखो, यहाँ पे गाजर है, उसके बाद फली वाले फसल हैं, उसके बाद इधर कैबेज है, मतलब एक के बाद एक। तो सबसे पहले ये फलीदार वाले पौधों को बोए, उसके बाद जस्ट बाद इसमें गाजर, गाजर के जस्ट बाद क्या है यहाँ पे कैबेज। मतलब एक के बाद एक क्या करते हैं, फसलों को चक्रवार यहाँ पे उगाते हैं, ठीक। अगला हम लोग नेक्स्ट देखेंगे फसल चक्र के सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ क्रॉप रोटेशन, ठीक है। तो प्रिंसिपल ऑफ क्रॉप रोटेशन में देखो फसल को क्या करते हैं, प्रायः एक वर्ष से लेकर तीन वर्ष तक हम लोग तैयार करते हैं, मतलब एक के बाद एक। तो फसल चक्र की जब हम लोग प्लानिंग करते हैं उस समय हमें कई सारे बातों का ध्यान रखना होता है, जैसे कि फसल चक्र तैयार हो रहा है तो वहाँ की जलवायु को ध्यान देंगे, वहाँ की सोइल किस प्रकार है, या फिर उस फसल का मांग कितना है, उसके आधार पे हम लोग क्रॉप रोटेशन करेंगे। वहाँ की सुविधा, सिंचाई, फसलों को लाने ले जाने में साधन, इन सभी बातों को ध्यान रखते हुए हम लोग क्या करते हैं, क्रॉप रोटेशन तैयार करते हैं, ठीक है। तो क्रॉप रोटेशन का जो सिद्धांत है कई सारे हैं, कई सारे सिद्धांत हैं जिसको हम लोग ध्यान में रखते हुए क्रॉप रोटेशन को अपनाते हैं, ठीक है। जिसमें से फर्स्ट है गहरी जड़ वाली फसलों के बाद कम गहरी जड़ वाली फसलों को बोना, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, सबसे पहले गहरे जड़ वाली फसलों को हम लोग फसलों की जड़ों में मृदा अधिक गहराई तक जाती है, जो क्या करता है, पोषण तत्वों को ग्रहण करता है, ठीक है। तो ऐसे में क्या होता है, जो ऊपरी परत है वहाँ की जो पोषक तत्व है ज्यों का त्यों रह जाती है, लेकिन जो आंतरिक नीचे है वो क्या होता है, नष्ट हो जाता है, ठीक है। तो अगले मौसम में जो गहरी जल वाली फसल को बोएंगे तो मिट्टी के निचले स्तर तक पोषक तत्वों की कमी के साथ साथ फसल की पैदावार भी कम होती है। इसलिए यहाँ पे क्या बोला है, सबसे पहले गहरी जल वाली फसलों के बाद हमको कम गहरी वाली को बोना चाहिए। ऐसे में क्या होता है, नीचे का जो उर्वरा शक्ति है, एनर्जी है, वो तो खत्म होगा ही, लेकिन ऊपर का बचता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल के रूप में दिया हुआ है कपास, कपास के बाद हमको गेहूं बोना चाहिए, सोयाबीन, सोयाबीन के बाद गेहूं, अरहर, अरहर के बाद गेहूं। ऐसे में क्या होता है कि जो उर्वरा शक्ति हो ज्यों का त्यों बना रहता है, ठीक है।
उसके बाद सेकेंड में हम लोग देखेंगे फलीदार फसल के बाद बिना फलीदार वाले फसलों को बोना, ठीक है। तो किसी भी क्रॉप रोटेशन में हम लोग क्या करते हैं, पहले फलीदार फसल को बोते हैं, ठीक। तो फलीदार फसलों में क्या होता है, मृदा 30 से 120 किलोमीटर प्रति ग्राम हेक्टेयर नाइट्रोजन का फिक्सेशन करता है, मतलब नाइट्रोजन के फिक्सेशन द्वारा भूमि उपजाऊ रहता है। इसीलिए यहाँ पे बोला है पहले फलीदार वाले फसल को बो, उसके बाद में बिना फली, क्योंकि फलीदार फसल के बोने से क्या होता है, ऑलरेडी उनमें राइजोम नामक, राइजोबियम नामक बैक्टीरिया प्रेजेंट रहता है जो मृदा का उर्वरा शक्ति को बढ़ाता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल के रूप में दिया हुआ है गेहूँ, ग्वार फली जिसको बोलते हैं, गेहूँ, उड़द बो, क्योंकि उड़द क्या है, राइजोबियम नामक, राइजोबियम वाला पौधा है, सोयाबीन, मक्का, गेहूँ, ये सब, ठीक है। उसके बाद अगला है अधिक खाद चाहने वाली फसलों के बाद कम खाद। ऐसे में क्या होता है, देखो सबसे पहले जो अधिक खाद चाहेगा उस वाले फसल को उगाओगे तो क्या होगा, ऑलरेडी मिट्टी में बहुत सारे उर्वरा शक्ति रहते हैं, तो वो अधिक खाद जो आवश्यकता जो लेता है पौधा वो अच्छे से होगा। फिर जिस पौधा में कम खाद की आवश्यकता है तो अधिक खाद वाले फसल को बोने से वो अपने आप में अब्जॉर्ब कर लेगा, जो बचेगा उसको कौन करेगा, कम खाद वाले। ऐसे में क्या होता है, ज्यों क्या त्यों जो उर्वरा शक्ति है वो उस पौधा की इच्छा के अनुसार बना रहता है, ठीक है। देखो इसमें एग्जाम्पल है आलू, इसमें अधिक खाद की आवश्यकता होती है, प्याज में कम होता है, गन्ना, फिर गेहूँ, कपास, चना, मक्का, चना। तो ऐसे में क्या होता है, भूमि की उर्वरा शक्ति ज्यों का त्यों हमेशा के लिए बना रहता है, ठीक है। उसके बाद है अधिक जाल जल मांग वाली, मतलब जिस फसल को अधिक जल की आवश्यकता होती है उस फसल को बोने के बाद कम जल की आवश्यकता वाले फसलों को बोना चाहिए। ये भी क्या है, एक सिद्धांत है, ठीक है। तो ऐसा करने से क्या होता है, सिंचाई के साधनों का अत्यधिक उपयोग नहीं करना पड़ता है हमें, ठीक है। हमें अधिक जल वाले आवश्यकता वाले जल को बोने से उनको पर्याप्त जल मिल जाता है, क्योंकि उस समय जो मिट्टी रहता है उसमें जल ऑलरेडी प्रेजेंट रहता है, हमको अलग से साधन की आवश्यकता करना नहीं पड़ता है, ठीक है। इसका एग्जाम्पल है चना, धान, फिर सरसों। धान में अत्यधिक जल होता है, फिर उसके बाद धान मौसम भी चेंज हो जाता है, चना, चना में जल की आवश्यकता नहीं पड़ती है, ठीक है। सिर्फ सोइल नमी होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग देखेंगे मृदा कटाव को प्रोत्साहित करना वाली फसलों के बाद मृदा कटाव को रोकने वाली फसल बोना चाहिए, ठीक है। ऐसे फसलें जो दूर दूर लाइन में बोई जाती है, अधिक निराई गुड़ाई चाहती है, तो उस वो फसल मृदा के क्षरण को बढ़ावा देता है। क्यों? क्योंकि हम लोग ऑलरेडी निराई गुड़ाई करते हैं तो मृदा का जो क्षरण होता है, मृदा जो होता है उसको हम लोग काटते हैं, तो ऐसे में क्या होता है, मृदा क्षरण होना आवश्यक हो जाता है।
तो ऐसे हानि को रोकने के लिए हम लोग को क्या करते हैं, मृदा कटाव को रोकने वाली फसल को बोना चाहिए। जैसे कि मक्का मृदा का कटाव नहीं करता है, कपास भी नहीं करता है, चना भी नहीं करता है, ठीक है। एक ही कुल के फसलें लगातार नहीं उगानी चाहिए। ऐसे में क्या होता है, एक ही कुल के फसल को अगर बोओगे तो फसलों में रोग भी उत्पन्न हो सकता है, कीट लगने की संभावना भी बढ़ती है, ठीक है। इसलिए क्या करते हैं, अलग अलग कुल, जैसे गेहूं अलग कुल का है, उसके बाद लेग्यूमिनेसी, सरसों, ब्रेसिकेसी, मतलब अलग अलग फैमिली के कुलों को हमेशा उगाना चाहिए, ठीक है। उसके बाद अगला है, फसल चक्र किसान की घरेलू आवश्यकता को ध्यान में रखकर बनाना चाहिए, ठीक है। मतलब किसान का जो आवश्यकता है, अपने आवश्यकता, जैसे यहाँ पे अनाज चाहिए ही चाहिए हर किसी को खाने के लिए, दाल चाहिए, तेल चाहिए, कपड़ा चाहिए, तो इन सभी आवश्यकताओं को देखते हुए हमें फसलों का चुनाव करना चाहिए ताकि घर का जो आवश्यकता है वो हमेशा के लिए पूरा हो सके, ठीक है। तो जैसे कि धान है, मक्का है, बाजरा है, गेहूँ, ये सभी क्या है, पूरे मनुष्य अपने आवश्यकता, जो आवश्यकता है, जो आवश्यक है, उन सभी फसलों को यहाँ पे इस टाइप से उगाना चाहिए। मूंगफली से तेल निकालते हैं, तिल, सरसों, सोयाबीन, इन सबसे क्या होता है, ये सभी आवश्यक हैं। कृषि साधनों का वर्ष भर क्षमतापूर्ण ढंग से उपयोग करना चाहिए, ये भी एक सिद्धांत है, ठीक है। तो कृषि के पास जो साधन है, जैसे सिंचाई साधन हो गया, खाद हो गया, बीज हो गया, उर्वरक हो गया, श्रमिक का वर्ष भर पूरा करना, ये सभी क्या है, क्षमता के पूर्ण उपयोग करना चाहिए। मतलब जितना उसको क्षमता है, मनुष्य जितना कर सकता है, उसी के अनुसार इनको उपयोग करना चाहिए, ठीक है। जैसे कि अरहर, गेहूं, मूंग, ठीक है। उसके बाद लास्ट सिद्धांत है यहाँ पे, मृदा लवणीय मृदाओं हेतु फसल चक्र में लवणीयता सहनशील फसल बोनी चाहिए। जो फसल मृदा लवण को अपने आप में अब्जॉर्ब कर सकता है, सह एडजस्टमेंट कर सकता है, उस वाली फसल को हमेशा के लिए बोना चाहिए, ठीक है। जैसे कि खेत, खेत का कुछ भाग यदि लवणीय है, क्षारीयता से ग्रसित है, तो फसल चक्र में भी लवणता सहनशील फसलों को बोना चाहिए। जैसे कि सनई, ढेंचा, कपास, सरसों, ये सबसे रस्सी वगैरह निकालते हैं, चुकंदर, ये सब, ठीक है। ठीक, तो अपन हम लोग देख लिए सिद्धांत। नेक्स्ट देखेंगे फसल चक्र के लाभ। फसल चक्र से क्या क्या लाभ हो सकता है, क्या क्या बेनिफिट हो सकता है, ठीक है। तो बेनिफिट को ही देखते हुए जो किसान रहता है वो अपने कृषि में फसल चक्र को अपनाता है, ठीक है। तो फर्स्ट फसल चक्र है, फसल चक्र द्वारा पोषक तत्वों, नमी, अवशोषण, ये सभी होने से, होने के कारण उर्वरता बढ़ती है, सोइल की फर्टिलिटी बढ़ती है।
और एक चीज़ है, दलहनी फसलों के समावेश से मृदा की भौतिक दशा में सुधार होता है। नाइट्रोजन स्थिरीकरण के कारण मृदा की जैविक दशा सुधरती है। ठीक, खेत में हर वर्ष बरसीम एक फसल है जिसको उगाने से खरपतवार व निरंतर गेहूँ बोने से गुल्ली डंडा खरपतवार की मात्रा बढ़ती है, मतलब एक अलग से खरपतवार बढ़ता है इन फसलों को बोने से। ठीक है, इसीलिए रबी मौसम में क्या करते हैं, एक वर्ष गेहूँ बोए तो उसी फसल में एक वर्ष बरसीम बोते हैं। ऐसे करने से क्या होता है, मृदा की उपजा शक्ति, उपजाऊ शक्ति बढ़ती है। ठीक है, मतलब खरपतवारों का नियंत्रण भी होता है। ठीक है, उसके बाद है अगला, किसानों के पास उपलब्ध कृषि साधन जैसे सिंचाई, खाद, उर्वरक, श्रमिक का वर्ष भर पूरा उपयोग हो जाता है। तो ऐसे में क्या करता है, लागत की कमी आती है, ये भी एक एडवांटेज है। मृदा की उर्वरता बढ़ने से मृदा की उत्पादकता भी बढ़ती है, खेत में उपज की मात्रा बढ़ती है, किसान के आर्थिक दशा, शोषण इस सब में सुधार आता है। ठीक है, उसके बाद है फसल चक्र। फसल चक्र के अपनाने से क्या होता है, किसान की दैनिक घरेलू आवश्यकता, खाद्यान्न, दाल, तेल, सब्जी, इन सबको पूरा करने में हेल्प मिलती है। ठीक है, उसके बाद है फसल चक्र। तो फसल चक्र में एक ही कुल की फसलें निरंतर बोने से क्या होता है, फसलों में कीट के रोग का नियंत्रण होता है, कंट्रोल होता है। ठीक है, नेक्स्ट है, जब किसान अपने खेत में फसल चक्र तैयार करता है तो क्या होता है, किसानों को पहले से ही पता रहता है कि आगामी फसल में कौन सी बोनी है। ठीक है, तो ऐसे में क्या होता है, फसल हेतु जो बीज हैं, खाद हैं, श्रमिक हैं, उन सब की व्यवस्था पहले से ही कर सकता है। ठीक है, तो ऐसे में उचित प्लानिंग से आय की वृद्धि होती है। ठीक है, मृदा क्षरण को रोकने में सहायक फसलों का समावेश क्रॉप रोटेशन से ही होता है, जो भूमि के संरक्षण में सहायता मिलती है। ठीक है, तो ये भी क्या है एक इसी में और एक है, मृदा के भौतिक, रासायनिक व जैविक दशा में सुधार आता है, विकार में कमी आती है, मृदा के सभी स्तरों में पोषक तत्वों का उचित संतुलन बना रहता है। ठीक है, तो क्या है, ये भी एक एडवांटेज है, लाभ। ठीक है, तो लास्ट हम लोग देखते हैं फसल चक्र के प्रकार। तो फसल चक्र को कितने प्रकार से बांटा गया है। ठीक है, खरीफ फसल में, फसलों में अपनाए जाने वाले फसल चक्र, रबी की फसलों में अपनाए जाने वाले, जायद की फसलों में अपना, मतलब इन सभी खरीफ, रबी और जायद, इन सब सभी फसलों को अपनाए जाने के आधार पे जो क्रॉप रोटेशन है, इसी के आधार पे ये कई प्रकार का होता है। ठीक है, तो इस प्रकार है क्रॉप रोटेशन। तो क्रॉप रोटेशन हर किसी को समझ में आ गया होगा कि क्रॉप रोटेशन करने से क्या होता है, फसल की पैदावार में वृद्धि होती है, अच्छे फसल होती है। ठीक है, तो फसल चक्र वही है कि एक ऐसा प्रणाली है जिसमें फसलों को इस क्रम में बोया जाता है कि मृदा की उर्वरा शक्ति बनी रहे। ठीक है, तो एक सफल प्रोडक्शन के लिए फसल चक्र एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। ठीक है, तो फसल चक्रों को अपनाने से क्या होता है, प्राकृतिक संसाधनों का उपयुक्त उपयोग करके अधिकतम फसल को हम प्राप्त करते हैं। ठीक है, तो ये है आपका क्रॉप।